गाइस, अपने चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए आपका face wash बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। आपका face wash कौन सा है, आपके face wash में ज़्यादा केमिकल तो नहीं है, तो आपका face wash बहुत ही अहम भूमिका निभाता है आपके फेस को खूबसूरत बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे face wash के बारे में बताऊंगा जो कि आप इसको दो तीन दिन ही लगाएंगे। वैसे तो आप इसको डेली लगा सकते हैं, नहीं तो आप एक दो दिन छोड़कर लगाएं। आप दिनों दिन देखेंगे कि आपके चेहरे पर ग्लो दिखाई देने लगी है। आपके चेहरे पर यदि दाग धब्बे हैं तो वो सारे खत्म हो जाएंगे, वो भी दो तीन दिन के अंदर। और यदि आपके चेहरे पर दाग धब्बे नहीं हैं तो इसको लगाने से आपके चेहरे पर आगे भी कभी दाग धब्बे या फिर पिंपल्स नहीं होंगे। मैं आपको बता दूं, जिन लोगों की नींद पूरी नहीं होती उनकी स्किन अक्सर बीमार और स्किन से ग्लो खत्म हो जाती है। नींद की कमी के कारण स्किन को अपनी रिपेयर का पूरा समय नहीं मिल पाता, इसलिए इसलिए उनकी फेस की स्किन भद्दी दिखाई देने लगती है। तो गाइस, हमें कम से कम सात से आठ घंटे की नींद जरूर ही लेनी चाहिए। यदि आप ऐसा नहीं करते तो आप भले ही कितनी महंगी महंगी क्रीमें लगाते रहें, आपका chehra khubsurat कभी दिखाई नहीं दे सकता। और आज एक बात और आप जान लीजिए, आपको बता दें कि खाना पचने की प्रक्रिया के दौरान हमारे शरीर में हानिकारक फ्री रेडिकल्स बनते हैं। ये फ्री रेडिकल्स सिंगल सेल्स के रूप में होते हैं जो फेयर बनने के लिए हमारी स्किन, हमारे शरीर की स्किन पर बहुत तेज़ी से प्रहार करते हैं। इसके दौरान हमारी स्किन की कोशिकाएं क्षतिग्रस्त हो जाती हैं। इसलिए मैंने आपको पहले भी कई वीडियो में बताया है, आज फिर मैं आपको बता देता हूं, खाना खाने के दो चार मिनट के बाद आपको अपना फेस ज़रूर ही क्लीन करना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि आप फेस वॉश से करें, आप नॉर्मल पानी से अपने फेस को धो लीजिए। आप तुरंत देखेंगे कि आपके चेहरे से पहले से ज़्यादा आपके चेहरे पर ग्लो दिखाई देने लगी है, आपका चेहरा खूबसूरत दिखाई देने लगा है। तो अब मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा घरेलू फेस वॉश जो कि आप इसको हमेशा अपने पास रखिए, इसको बनाकर हमेशा आप अपने पास रखें और डेली चाहें तो डेली, नहीं तो एक दो दिन छोड़ के आप अपने फेस को धोएं, फिर आप देखेंगे कि पहले दिन से ही अपना असर यह फेस वॉश दिखाना चालू कर देगा। आप एक स्टील का बर्तन ले लेना है या फिर आप एक कांच की शीशी ले लेना। आपको इसमें सौ ग्राम, सौ ग्राम इसमें चावल का आटा रख लीजिए और 100 ग्राम आपको इसमें बेसन का आटा यानी कि बेसन रख लेना है और 25 ग्राम आप इसमें चंदन पाउडर मिला दें। बस इन तीन चीज़ों को आप हमेशा अपने पास रखिए। दिन में किसी भी टाइम, किसी भी टाइम इस मिश्रण को मिलाकर आप इसमें पानी डालकर एक फेस पैक की तरह तैयार कर लें और आप अपने पूरे फेस पर इसको पाँच से सात मिनट लगाए रखें। केवल पाँच या सात मिनट ही लगाना है, आपको सुखाने की ज़रूरत नहीं है। पाँच सात मिनट लगाकर और अपने face ko clean कर लें, धो लें।
आप ऐसा दिन में एक बार ज़रूर करें। आपके चेहरे पर जितनी भी हानिकारक धूल मिट्टी या फिर जो भी गंदगी जमी होगी पूरी तरीके से साफ कर देगा और आपके चेहरे को खूबसूरत बना देगा। आप ऐसा करके देखो, दो तीन बार ही आप इसको इससे अपना फेस धोएंगे, आपको यकीन हो जाएगा कि यह फेस वॉश बहुत ही बेस्ट है आपके चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए। तो गाइस, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।